हर माँ अपनी प्रेगनेंसी को लेके चिंतित रहती हैं। वो ये सोचती हैं कि उनकी जो प्रेगनेंसी है क्या वो हेल्दी प्रेगनेंसी है, और अगर प्रेगनेंसी में उनको कुछ तकलीफ़ें होती हैं, उनको कुछ परेशानी होती है, तो वो इस बात को लेके और भी ज़्यादा स्ट्रेस ले लेती हैं कि क्या मेरी प्रेगनेंसी हेल्दी है। आज मैं आप लोगों के साथ वो छः साइन बताने वाली हूँ जो कि आपको तो लगता होगा कि ये कहीं ना कहीं नेगेटिव है, कहीं ना कहीं परेशानी दे रही है मुझे, लेकिन वो एक हेल्दी प्रेगनेंसी के symptoms होते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ये कि अगर आपकी प्रेगनेंसी में हर महीने आपके स्तनों में कुछ ना कुछ चेंज होता है, जैसे कि फर्स्ट थ्री मंथ में हम बोले कि स्तनों में सोरनेस, टेंडरनेस होना, फिर स्तनों का साइज़ इंक्रीज़ होना, निपल के कलर में चेंज होना, स्तनों में थोड़ी सी पेन भी महसूस होना फर्स्ट थ्री मंथ में, तो ये कहीं ना कहीं एक हेल्दी प्रेगनेंसी है, इसकी ओर इशारा होता है। नाइन मंथ में ही कोलेस्ट्रॉम का आ जाना, तो ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी की निशानी है। अगर आपके स्तनों में हर महीने कुछ ना कुछ चेंज नहीं होता है या फिर साइज़ इंक्रीज़ नहीं होता है, तो आपकी प्रेगनेंसी कहीं ना कहीं प्रेगनेंसी में कुछ प्रॉब्लम चल रही है। लेकिन अगर ये सारे कुछ आपके प्रेगनेंसी में चेंजेस हो रहे हैं तो ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी की निशानी है। सेकेंड चीज़ ये है कि बच्चे की हार्ट बीट रेट, अगर बच्चे की हार्ट बीट रेट समय पर आ जाती है, जब फर्स्ट आप अल्ट्रासाउंड करते हो हार्ट बीट रेट आ चुकी होती है, तो ये भी एक हेल्दी प्रेगनेंसी की ओर इशारा कर रही है कि आपके बच्चे की जो डेवलपमेंट है वो मंथ बाय मंथ अच्छे से होगी और अच्छे से हो रही है, तभी हार्ट बीट जो है वो आ चुकी है बच्चे की, और ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी है, बच्चा सही है, प्रेगनेंसी भी बिल्कुल सही है। थर्ड जो चीज़ है एमनियोटिक फ्लूइड को लेकर, अक्सर महिलाओं में पानी की कमी हो जाती है, पाँचवें महीने से ही पानी की कमी होनी शुरू हो जाती है। लेकिन अगर आपकी प्रेगनेंसी में आपको पानी की कमी नहीं हो रही है गर्भ की थैली में, इट मीन्स कि आपको प्रॉब्लम नहीं है। और पानी की थैली में पानी एक पर्याप्त मात्रा में होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो बच्चे को इन्फेक्शन से बचाना हुआ या बच्चे को इन्फेक्शन से बचाने की बात हो या फिर आपकी नॉर्मल डिलीवरी की बात हो, तो पानी की थैली में जहाँ बच्चा रहता है वहाँ पानी की पर्याप्त मात्रा में होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट यानी फोर्थ, बच्चे की हलचल को लेके। बच्चे की हलचल आप डॉक्टर से भी ये सुना करती होंगी कि बच्चा एक्टिव है, किक्स मार रहा है या नहीं, ये हमेशा से नोटिस किया करो, चाहे घंटे पर घंटे तुम नोटिस करो या फिर डेली उसके किक्स को काउंट करो।
तो बच्चे का हलचल रुकना या कम होना कहीं ना कहीं बच्चा खतरे में है या फिर कोई परेशानी है आपके प्रेगनेंसी में, ये बताता है। और अगर हलचल नहीं रुक रही है, वो अपने अपने आप को एक्टिव रख रहा है, तो फिर वो सही है, वो हेल्दी है, उसको कोई परेशानी नहीं है और आपके प्रेगनेंसी में भी कोई परेशानी नहीं है। इसलिए बच्चे की हलचल हमेशा से नोटिस करते रहें। नेक्स्ट जो है वो है वॉमिटिंग को लेके। कई महिलाओं को फर्स्ट थ्री मंथ वॉमिटिंग होती है। कई महिलाएं ये सोचती हैं कि वॉमिटिंग होना एक बुरी बात है, कहीं ना कहीं उस पर उसके बच्चे पर ये असर डाल रही है। तो ये एक प्रेगनेंसी का symptoms होता है जिससे कि कई महिलाओं को फर्स्ट थ्री मंथ या फिर थ्री मंथ के बाद भी वॉमिटिंग की परेशानी रहती ही है। अगर वॉमिटिंग कम होती है तब कोई डरने की बात नहीं है, लेकिन अगर वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा है तो फिर आपको डॉक्टर से सलाह लेने की ज़रूरत है, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं बच्चे की ग्रोथ और डेवलपमेंट रुक जाती है। लेकिन ज़्यादा वॉमिटिंग नहीं होती है तो फिर घबराने की बात नहीं है। तो ये एक प्रेगनेंसी का symptoms है। और वॉमिटिंग कम मात्रा में होना, पहले तीन महीने में होना एक हेल्दी प्रेगनेंसी की भी निशानी है और प्रेगनेंसी का symptoms भी है। नेक्स्ट जो है फ्रिक्वेंट यूरिनेशन, बार बार यूरिन के लिए जाना। जैसे ही आप प्रेग्नेंट होती है फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की प्रॉब्लम हर महिलाओं को होती है, खासकर सातवें, आठवें, नौवें महीने में ये और बढ़ जाती है, क्योंकि बच्चा जो है वज़न में भारी हो जाता है और यूरिन ब्लेडर पर उसका दबाव पड़ना बार बार आपको यूरिन जाने के लिए परेशान कर सकता है। तो फ्रिक्वेंट यूरिनेशन एक प्रेगनेंसी, एक हेल्दी प्रेगनेंसी की भी निशानी है। अब एब्डोमिनल एरिया में पेन हो रहा, पेन होना, प्राइवेट पार्ट एरिया में पेन होना नाइन मंथ में, ये एक नॉर्मल डिलीवरी डिलीवरी की निशानी है। ये पेन कुछ सेकंड्स के लिए आती है, फिर गायब हो जाती है। जब बेबी की ड्रॉपिंग होती है तो ये पेन आपको आएगी, फिर गायब हो जाएगी। लेकिन अगर पेन बहुत ज़्यादा तीव्र है और हमेशा आपको परेशान करता है तो डॉक्टर से ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत है। लेकिन हल्का सा क्रैम्प होना ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी की निशानी है और नॉर्मल डिलीवरी की भी निशानी है। फर्स्ट थ्री मंथ में भी थोड़ा सा अगर पेन हो रहा है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। वही पेन फर्स्ट थ्री मंथ में बहुत ज़्यादा है तो कहीं ना कहीं ये एक मिसकैरेज की निशानी है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएँ। धन्यवाद।